नमस्कार, karnalplus के आयुर्वेद गुरु पर आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं nasya panchkarma की। nasya panchkarma जो है वो आयुर्वेद की एक बहुत अच्छी विधा है। आयुर्वेद में कहा गया कि नासा ही शीर्षों द्वारा, जो नासिका है वो सिर का द्वार है। तो सिर में यदि किसी भी प्रकार का रोग है, यदि सिर में कोई दोष डिपॉजिट है या वात का, पित्त का, कफ का प्रकोप है, तो उस समय नस्य जो ट्रीटमेंट है वो अत्यधिक कारगर ट्रीटमेंट माना जाता है। जैसे वमन जो नाभि से ऊपर के रोग हैं उसके लिए अच्छा है, virechan नाभि से नीचे के रोगों के लिए अच्छा है। इसी प्रकार सिर के दोषों के लिए नस्य ट्रीटमेंट सबसे बढ़िया है। और नस्य कैसे कैसे किया जाता है आज उसकी हम बिल्कुल लाइव डेमो आपको दिखा रहे हैं। नस्य में पहला काम क्या होता है कि रोगी के रोग का निश्चय करना, उसमें कौन सा दोष बढ़ा हुआ है उसके अकॉर्डिंगली हम लोग उसमें मेडिसिन डिसाइड करते हैं। और उसमें जो नस्य है उसको शमन नस्य और shodhan nasya, शमन यानी रोगों को शांत करना, शोधन यानी दोषों को बाहर निकालना, और तीसरा है प्रतिमर्श नस्य, जो कि हम नहाने के बाद डेली सुबह कर सकते हैं, दो दो बूंद नाक में डाल सकते हैं या अपनी उंगली तेल में या घी में डुबो के नाक में लगा भी दें तो उसको हम बोलते हैं प्रतिमर्श नस्य। उसमें क्या क्या औषध हम उपयोग करते हैं वो औषधियाँ मैं आपको जरूर दिखाना चाहूँगा एक बार। मैं doctor Manoj Virmani, M D Ayurveda panchkarma, आपको बताना चाहूँगा कि जो चेहरे पे मसाज की जा रही है उसके लिए तिल का तेल इस्तेमाल हो सकता है, उसके लिए medicated oil use हो सकता है। और उसके बाद जब प्रॉपर दस मिनट पंद्रह मिनट मसाज हो जाती है उसके बाद हम क्या करते हैं, जब पूरा स्नेहन हो जाता है, शरीर पे रक्त का संचार बढ़ जाता है, तो उसके बाद हम देते हैं स्टीम। अभी आप देखेंगे कि हम स्टीम कैसे करेंगे। मेडिकेटेड जड़ी बूटियों वाला काढ़ा हमने तैयार किया हुआ है, तो उसकी हम स्टीम अब देने वाले हैं। हमने एक चीज़ का ध्यान रखना है कि पेशेंट को बिल्कुल चेहरे को ढांप देना अच्छे से, ताकि बाहर की हवा ना लगे, और तब तक करना है जब तक उसके चेहरे पे अच्छे से पसीना ना आ जाए। पसीना आने का मतलब ये है कि उसके जो दोष हैं वो मेल्ट हो गए, और मेल्ट हो गए तो उसको हमने बाहर निकालना है। तो उसके लिए हम डालेंगे शोधन के लिए द्रव्य, जैसे षडबिंदु तेल है, जैसे अणु तेल है, जैसे कभी किसी किसी को हमको पाउडर भी डालना पड़ता है, जैसे नसवार पुराने ज़माने में लोग लिया करते थे, उससे जो अंदर जो कफ डिपॉजिट है वो निकलता है। और यदि किसी को हमने shodhan nasya नहीं करना, शमन नस्य करना है, ताकि उसका हम दिमाग बढ़ा सकें, उसके बालों की जो hairfalling है उसको रोक सकें, उसके अलावा जो बाल सफ़ेद हो रहे हैं उसको रोक सकें, चेहरे पे ग्लो ला सकें, तो ये नस्य बहुत अच्छा कारगर एक चिकित्सा होती है। और स्टीम देखिए दे रहे हैं अच्छे से, और चेहरे पर पसीना भी, थोड़ा सा और चेहरा नीचे करेंगे।
यहाँ जरूरी क्या है? यहाँ जरूरी ये है कि क्या हम शोधन के लिए नस्य कर रहे हैं तो हम क्या करेंगे, त्रिकटु का काढ़ा बनाएंगे। क्या हम उसको नस्य दे रहे हैं इसलिए कि उसके चेहरे का ग्लो बढ़े, उसकी इम्यूनिटी बढ़े, तब हम क्या करते हैं, जो च्यवनप्राश के कंटेंट होते हैं जैसे आंवला है, अश्वगंधा है, दशमूल है, उसके काढ़े की स्टीम देते हैं। अभी हम स्टीम कर चुके, एक बार चेहरा ऊपर कर लेंगे। अभी हम इसमें चेहरा साफ करने के बाद पेशेंट को लिटाकर, लिटाने के बाद उसका जो पोस्चर है वो सबसे ज़्यादा देखने वाला है, क्योंकि मैं अभी लास्ट में आपको बताने वाला हूँ कि घर पे हम कैसे कर सकते हैं इसको। लेटिए एक बार। इसमें जो सिर का पोस्चर है वो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। थोड़ा और पीछे हो जाओ। अपनी जो नासिका है वो बिल्कुल आसमान की तरफ जानी चाहिए। देखिए, डालने के लिए हमारे पास दो तरीके हैं। एक तो क्या है, कॉटन का हम स्वैब बना सकते हैं, उसके माध्यम से हम डाल सकते हैं, और एक हमारे पास ड्रॉपर भी रहता है, इस ड्रॉपर से भी डाल सकते हैं। तो जो कंफर्टेबल हो, कॉटन इसलिए कंफर्टेबल होती है कि हर पेशेंट के लिए अलग से कॉटन यूज़ की जा सकती है। एक बार में हम तीन बूंद एक नासिका में डालते हैं और पेशेंट को खींचने के लिए बोलते हैं। जब अच्छे से खींच ली जाती है तो दूसरी नाक में डालते हैं। अब दोबारा तीन बूंदें एक बार फिर डालेंगे। ऐसे टोटल तीन बार डाल सकते हैं। जब पहली बार नस्य कर रहे हैं, पहले दिन नस्य कर रहे हैं, तो तीन, तीन और तीन, टोटल इतनी बूंदें डालनी होती हैं। और अभी यदि पेशेंट के अंदर कोई मल होगा, कोई उसके अंदर दोष होंगे, तो उसके गले में वो आ जाएंगे और तुरंत पेशेंट को जाके क्या करना है, स्पिट करना है, थूकना है जाके, उसको गले से पेट में लेके नहीं जाना। यदि आप उसका कर रहे हैं प्रतिमर्श से, तब तीन बूंद एक ही बार डालनी है। इसका मैं लाभ बताना चाहूँगा आपको। यदि आप नस्य कर रहे हैं, सबसे पहले अस्थमा में इसका लाभ होता है, दूसरा नाक की हड्डी बढ़ी हुई है उसमें बहुत बड़ा लाभ होता है, यदि रनिंग नोज है तो उसमें बहुत अच्छा लाभ होता है। कभी कभी आपने देखा होगा नक्सीर छूट जाती है किसी किसी को, तो वहाँ स्तंभन नस्य भी करते हैं। स्तंभन नस्य का मतलब क्या है कि वो ब्लीडिंग रोकनी है हमको, नस्य वही है, तब वहाँ स्टीम नहीं देंगे क्योंकि पहले ही गर्मी बहुत है। तुरंत घास जो जिसको धूप बोलते हैं वो लाएंगे, उसको कूटेंगे, उसका रस निकालेंगे और उसको तुरंत नाक में डाल देंगे। डालते ही तुरंत नक्सीर विद इन टू मिनट बंद हो जाती है।
और ऐसे ही यदि आपको बालों के लिए करना है तब हम क्या कर रहे हैं, वहाँ पे महाभृंगराज तेल का नस्य दे सकते हैं। किसी की आपने मेमोरी बढ़ानी है तो वहाँ पे महाकल्याण घृत का हम नस्य दे सकते हैं। इस तरह से अनेक प्रकार के नशे हैं। अभी आप देखेंगे कि नशे देने के बाद हम नाक पे, ठोड़ी पे और गले पे रेगुलर मसाज कर रहे हैं। इससे क्या हो रहा है, वात का शमन हो रहा है। जो तेल या जो दवाई चाहे पाउडर गया, वो जो अंदर जा रहा है वो पूरा एब्जॉर्ब हो जाए ताकि वो अपना इफेक्ट दिखा सके। इसके अलावा जब paralysis होता है तो उसमें हम कॉन्टीन्यूस उसमें भृंगण नशे करते हैं। भृंगण मतलब जो बॉडी को ताकत देता है, क्योंकि कहीं क्लॉट जमा हुआ है ब्रेन में, यदि क्लॉट के कारण से paralysis हुआ है तो वहाँ देते हैं shodhan nasya. यदि वहाँ पे ब्लीडिंग होने के कारण से या नस फटने के कारण से हुआ है तो वहाँ देंगे भृंगण नशे। जब ये नशे करते हैं तो patient with in seven days उसको रिजल्ट आना शुरू होता है। मेरे यहाँ पे अभी की बात है, एक हफ्ता पहले की बात है, एक लेडी पेशेंट आई जिनकी एज होगी लगभग लगभग फिफ्टी टू ईयर्स। उनको कान में सुनने की बिल्कुल एक साइड में, राइट साइड में सुनना बिल्कुल बंद हो गया था। तो जब वो मेरे पास आए तो हमने उनका क्या किया, दो ट्रीटमेंट किए, एक नस्से किया, दूसरा शिरोधारा की। और पेशेंट का पहले दिन का कमेंट ये था कि मुझे जो एलोपैथिक दवाइयाँ ले लेके कोई इफेक्ट नहीं हो रहा था, कोई लाभ नहीं हो रहा था, तो एक दिन का ट्रीटमेंट लेने से मुझे नब्बे सॉरी अस्सी परसेंट सुनना शुरू हो गया है। अभी क्या है, कान में थोड़ी साउंड अलग से टिनिटस हो रही है, उसके लिए हमने साथ में कर्णपूर्ण शुरू किया है। और वो पेशेंट ने कल ही बोला जब उसका सात दिन का ट्रीटमेंट पूरा हुआ कि डॉक्टर साहब तो मैं बिल्कुल ठीक महसूस अपने आप को कर रही हूँ और क्या कितना ट्रीटमेंट और चलेगा। तो हमने क्या किया, उनको सात दिन का ट्रीटमेंट अभी और कंटिन्यू करने के लिए बोला है। paralysis में नस्से का ट्रीटमेंट, गर्दन अकड़ गई गलती से उसके लिए ये नस्से ट्रीटमेंट, आपकी ये जॉ अकड़ गई उसके लिए नस्से ट्रीटमेंट, आपके दांत हिलते हैं झड़ते हैं जल्दी उसको रोकना है तो उसके लिए नस्से ट्रीटमेंट, आपको सिर दर्द रहता है कंटिन्यू उसके लिए आपका नस्से ट्रीटमेंट। देखिए अब कितनी मतलब हमारे यहाँ बोला कि गर्दन से ऊपर के जितने भी रोग हैं, ऊर्ध्व जतुगत रोग हैं, उन सब के लिए नस्से एक बहुत कारगर ट्रीटमेंट है। कान का इलाज नस्से से, आंख का इलाज नस्से से, सिर का इलाज नस्से से, आपकी साउंड को ठीक करना है उसके लिए नस्से, और जितने वात के रोग हैं उसमें हम स्नेह का नस्से करते हैं, जितने कफ के रोग हैं उसमें हम पाउडर से या तीक्ष्ण तेलों से नस्से करते हैं। तो मैं एक बात आपको बताना चाहूँगा, घर पे हम इसको कैसे कर सकते हैं। यहाँ तो हमने आपको पूरा दिखाया, स्टीम भी चाहिए, जड़ी बूटियाँ भी चाहिए, medicated oil भी चाहिए। यदि आपको घर पे करना है डेली तो सिंपल सा नियम है, सुबह नहाने के बाद, नहाने से पहले कभी नशे नहीं करना, ये ध्यान रखिएगा। नहाने के बाद आप लेटिए थोड़ी देर, कोई है घर में ठीक है, नहीं है तो खुद से खुद गाय का देसी घी ले लीजिए और अपने आप से ही लेके उसको पूरा अच्छे से मसाज कर लीजिए। मसाज करने के बाद उसी देसी घी को आप घर पे कॉटन से करेंगे तो शायद नहीं होगा, आप एक ड्रॉपर ले लीजिए, उसमें घी लेके और नाक में डाल के और अंदर सक कर लीजिए।
आप घर पे कर सकते हैं सिर्फ सिर्फ प्रतिवर्ष नस्य, जो आपको ताकत देगा। या जुकाम है तो अणु तेल डाल सकते हैं। इतना ही काम आप घर पे करिए। और यदि स्टीम ले सकते हैं तो आप स्टीम लीजिए सिंपल पानी की। यदि किसी को जानकारी चाहिए, इस वीडियो में मैंने बहुत कुछ बताया, इस वीडियो को आप बार बार देखेंगे तो ध्यान में आएगा आप क्या दवाई कहाँ यूज़ कर सकते हैं, तो वो भी कर सकते हैं। अन्यथा आप हमसे karnalplus के माध्यम से संपर्क कर सकते हैं और हम आपको बता देंगे कि घर पे कैसे करना है। पर यदि कोई बड़ी बीमारी है तो एक यहाँ कॉशन है, यहाँ प्रिकॉशन है कि खुद से पंगा मत लीजिएगा। यदि paralysis है या टॉन्सिलाइटिस है या टॉन्सिल बहुत सूजे हुए हैं, नाक बिल्कुल बंद है आपका, हड्डी बिल्कुल टेढ़ी हुई हुई है और आपके एडेनोइड्स बड़े हुए हैं, तो वहाँ पे नशे खुद से नहीं करना है। ये मेरी तरफ से एक प्रिकॉशन जरूर आप ध्यान में रखिएगा। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।